शिक्षा ओ शिक्षा आई मा बोलो मा अरे कुछ काम का सीख लो ना कटाओगे हमारे ससुराल जाकर हमें न करनी शादी वादी हमें तो बस पढ़ना है शिक्षा क्या रहा हमारे दाखिले का पिता जी बात कर लिया हम मास्टर जी से और कईवाद हैं तेवा दाखिला देख बेटा तेवी जित पर दाखिला तो कईवाद है हम वो भी सब के उपर से जाके बस हमाई भी इज़त पे आँच ना है कोई कोई दिक्कत ना हो बस हम पूरा धियान रखेंगे आपकी इज़त और अपनी लक्षी का मा, मा हम कॉलिज जा रहे हैं अरे वैं मास्टर के छोरी कहा जा रही है अरे कॉलिज तुमको हमरे गाओं का कानून मालूम नहीं है का इधर तो आरे छमिया हम पढ़ाएंगे तुमको सर कटा सकते हैं लेकिन पर छुका सकते नहीं मुक्या के लड़के ने बोला है अगर दुबारा कॉलिज जाते ही नजर आई तु जान से मार दूगा कोई जरुत नहीं है कल से कॉलिज जाने गे पिताजी हम कॉलिज जाएंगे देख बेटा हमने पहले ही कहा था कोई दिक्कत आते ही तो मैं पढ़ाई छोड़नी होगी पर पिताजी बस इसके आगया बहुत कोई बात नहीं है पिताजी हम किसी भी हाल में कॉलेज जाएंगे चाहें आप साथ दो या ना दो सिक्षा कहा जा रही हो कॉलेज तुम्हारे बापू तुम मार डालेंगे सिक्षा मरना तो हमे यहाँ पर भी है क्यों ना लड़कर मरे बापू से तो हम लड़ नहीं पाएंगे हम नहीं जाने देंगे तुम्हें मा आज एक और औरत को आज में मत जोगो हमारे सपने की पहली लड़ाई लड़ने जा रहे हैं साथ चाहिए तुम्हारा एक मा और एक औरत दोनों हो तुम तुमसे जादा दर्द कौन समझेगा हमारा लगता है तुम्हें अपने जिन्दगी से प्यारवार नहीं है मेरे लिए पढ़ाई से बढ़कर और कुछ भी नहीं तो तु समझ ले तुम्हारी जिन्दगी खतम तो अब इस दराकी से हमार मुकाबला करोगी नहीं होसलो से पागल हो गई हो क्या तुम्हें लड़की हो और लड़किया ऐसा नहीं करती सही कहां तुने लड़किया ऐसा नहीं करती मगर हाँ अगर कोई उसके वजूद के साथ खिलबार करता है तो वो कुछ भी कर सकती है अगर करता है करता है झाल झाल